हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए एक वर्कशीट लेके आए हैं संस्कृत की। जैसे कि आपने अभी तो स्वर, व्यंजन और संयुक्त व्यंजन संस्कृत में सब पढ़ लिया है, तो उसके बाद अगर ये बच्चों को प्रैक्टिस कराएंगे इससे अभ्यास कर से, तो उनको जो है बहुत मतलब और पक्का हो जाएगा सब कुछ। तो जैसे एक ये प्रश्न उत्तर में आता है, बना सकते हैं स्वर वर्णा के के संति, इसका मतलब है स्वर वर्ण हमारे कौन कौन से होते हैं। तो इसमें सब मतलब पता ही है बच्चों को, जिन पढ़ लिया है तो हम आ से लेके आ, आ, ई, ई पूरे जो है तो आ तक पूरा जो है ये पूरा मतलब बच्चे उसका आंसर देंगे। फिर दूसरा क्वेश्चन बन सकता है जैसे अंतस्था के संधि, कि मतलब अंतस्था हमारे व्यंजन कौन कौन से होते हैं। तो जैसे पढ़ा हुआ है कि हमारे क्या है, या, रा, ला, वा, ये हमारे क्या होते हैं, अंतस्थ व्यंजन होते हैं। फिर इस ये बच्चे पढ़ चुके हैं व्यंजन में, इसलिए इनको जो है बताने की जरूरत नहीं है। और इसमें सिर्फ ये है कि इसमें जो है हमारा ये, ये लगेगा हलंत। फिर व्यंजने कति वर्गा संत, बताएंगे व्यंजन में कितने वर्ग होते हैं। तो पढ़ चुके हैं बच्चे कि का से पा तक जो है हमारे होते हैं पांच होते हैं, तो पूरा का वर्ग है, का वर्ग, और फिर आ जाएगा चा है, पूरा का, चा, टा, ता और पा। तो ये हमारे पांच बच्चे बताएंगे कि हमारे इसमें ये होते हैं पांच वर्ग होते हैं, पूरा का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और ये पा वर्ग। तो ये तीन क्वेश्चन इस तरह से संस्कृत में बन सकते हैं। फिर उसके बाद दूसरा हम क्वेश्चन चलते हैं इसमें कि व्यंजने स्वरम संयोजतम, इसका मतलब होता है व्यंजनों को स्वर के साथ मिला करके कैसे हम लिखेंगे। तो जैसे ये पता है हलंत लगी होती है, हमारा वो अपूर्ण अक्षर होता है अक्षर, उसके बाद जब हम मिलाते हैं तो क्या बनेगा, का, फिर ये धा, घा और ये मिला के हमारा क्या बनेगा, घे, प, और प्लस छोटी ही है तो मिला के क्या बन जाएगा हमारा, पी। फिर ये ता हमारा हलंत आधा है, प्लस राइस री इसमें लगाएंगे, सॉरी, तो क्या हो जाएगा री। फिर ना के साथ हम री लगाएंगे तो क्या हो जाएगा हमारा बनेगा नी। तब ये पूरा जब भी स्वर इसके साथ मिलेगा व्यंजन के साथ तभी हमारा पूर्ण अक्षर बनेगा। चा के साथ ऊ लगाएंगे क्या हो जाएगा चो, माँ के साथ ऊ लगाएंगे बड़ा ऊ की मात्रा तो क्या हो जाएगा मू। फिर ना के साथ छोटा ऊ लगाएंगे तो क्या हो जाएगा नू। सा के साथ बड़ी लगाएंगे तो क्या हो जाएगा सी। हा के साथ आ बड़ा लगाएंगे तो क्या हो जाएगा हा। जा के साथ औ की बात लगाएंगे स्वर तो क्या हो जाएगा हाउ। हाँ समझ आया। फिर या के साथ आ लगाया तो क्या हो गया या। तो ये हमारा दूसरा क्वेश्चन ऐसे बन सकता है। तो ऐसे बच्चों को आप देंगे तो बच्चे और, और भी ऐसे आप कहीं से ऐसे लिख सकते हैं अक्षर, तो बच्चे उसकी प्रैक्टिस करेंगे। फिर तीसरा हमारा ये बनता है वर्ण विन्यास गुरु। विन्यास का मतलब होता है कि इनको हमको जो है कैसे अलग अलग जैसे ये है, कैसे करना है। अभी हमारा लिखा हुआ है सा तो इसको हम क्या करेंगे, इसमें लिख देंगे पहले आधा हमारा सा आया, फिर क्या आ गया, आ की मात्रा आ गई। तो ऐसे बच्चे इसको अलग अलग करेंगे। ये लिखा हुआ है ना तो इसमें क्या करेंगे, ना लिखेंगे, फिर क्या करेंगे, जब आ लिखेंगे तब ये हमारा पूरा बनेगा। फिर ये लिखा हुआ है, आधा अक्षर हमारा लिखा हुआ है हा, और ये इसमें हम क्या करेंगे, तो इसमें हम कर देंगे पूरा हा और इसमें कर देंगे आ। फिर क्या लिखा हुआ है, रे, तो ये क्या करेंगे, रा प्लस ए। फिर पी, तो ये क्या है, पी पा लिखेंगे और प्लस बड़ी की मात्रा। तो ऐसे ही हमारा ये पूरा हो जाएगा। बन सकता है वर्ण संयोजनम वियोजनम व कृताम। हमको इनको क्या करना है, ये हमारा अक्षर है, इसके ये अलग अलग इनको करना है। ये जो संयुक्त अक्षर हमारा है तो इसको हमें अलग अलग करना है। तो ये हमारा छा से छत्ती किससे मिलके बनता है, का और शा, ये इससे मिलकर जब ये इसमें आ लगेगा तो ये पूरा हो जाएगा छा। ऐसे हमारा ये ता, तो ये आधी हमारी ये ता, फिर है रा आधा, फिर ये जब हम इसमें मिलाएंगे आ तो हो जाएगा त्रा। ऐसे हमारा ये है ज्ञा, तो ये हमारा ज्ञा किससे बनता है, हमारा जा और ईया से हमारा आधा मिला के फिर इसमें हम आ मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा ज्ञा। ऐसे हमारा है टा रा और ये, तो ये हमारा टा ये लिखा हुआ है, तो इसको हम क्या मिला के लिख सकते हैं, ऐसे ट्रा। ऐसे दा वा मिलके हमारा और है ई, ई तो क्या होता है दुई, तो ये ऐसे में वा लगा देंगे, इसे बनेगा। ये हमारा लिखा हुआ है का आधा का और त्रा, तो ये हमारा क्या अक्षर बन जाएगा, क्री। तो इस, इस तरह से ये हमारा क्वेश्चन होगा। ऐसे बच्चों को आप दे करके संयुक्त व्यंजन दे सकते हैं, तो उसमें बच्चे इसको अलग अलग करके इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर एक क्वेश्चन हमारा ऐसे बन सकता है कि कुछ ये अर्धो लिखित पदे समुचितम उत्तरम चित्वा लिखत, जो ये प्रश्न पूछ रहा है उसके हिसाब से ये जो हमारे लिखे हुए हैं नीचे पर उनको सही शब्द चुनकर उसका उत्तर देना है। अब जैसे इस क्वेश्चन है निम्नलिखित वर्णे स्वरा कास्ति, ये जो इसमें वर्ण लिखे हुए हैं इसमें हमारा स्वर कौन सा है, तो बच्चे देखेंगे चा हमारा नहीं है, बड़ा आ है, टा लिखा है गा, तो बच्चे इसमें सर्किल कर देंगे आ में, ये हमारा स्वर है। फिर जैसे बन सकता है निम्नलिखित वर्णेषु संयुक्त वर्णा क्या, अब इसमें संयुक्त वर्ण हमारा कौन सा है, रा है, गा है या त्रा है, पा है, तो बच्चे जो इसमें त्रा में लगा देंगे। फिर अगला है निम्नलिखित वर्णेषु भिन्न वर्णा का, अब इसमें से हमारा भिन्न वर्ण जैसे छा क्षत्रिय है, हा लिखा हुआ है, ज्ञा लिखा हुआ है और त्रा, तो ये हमारे सब संयुक्त अक्षर ज्ञा छत मिल रहे हैं, ये हमारा ये है हा, तो ये इसको बच्चे अलग उसको कर देंगे। फिर अगली सीट हमारी है।
ये हृदय इति शब्दे का स्वर्ण पूछ रहा इत हृदय इति शब्दे का स्वर्ण वर्णा। अब इसमें से हमारा कौन सा स्वर्ण वर्ण है? तो इसमें बच्चे लगा देंगे, ये री हमारा इसमें स्वर्ण वर्ण है। फिर आगे आगे आ रहा है या पदस उच्चतम वियोजनम चित्वा लिखत। इसको क्या करना है हमको? ये जो अलग अलग है, इसको हमको क्या करना है? मिला के लिखना है, कौन सा है? तो इसका उत्तर देना है तो क्या हो जाएगा इसका? जा लिखा जा आ, ये लिखा हुआ है ये, और ये क्या हमारा किससे बनता है पूरा? इससे नहीं है, इससे नहीं है, ये है संयुक्त अक्षर तो इसको उत्तर इसमें बच्चे क्या लिख देंगे? ये गा, या इसमें जो है गा लिख सकते हैं कि हमारा ये इसका राइट आंसर है। फिर आग आगे आ रहा है, इसको आप इसमें कर सकते हैं, जैसे क्रिया, इसका ये पूरा अक्षर कौन सा होगा, इसमें हम क्या चीज बने, इसमें आप बच्चों को फ्री ब्लैंक्स में दे सकते हैं कि क्रिया हमारा लिखा हुआ है, तो इसमें हम कौन सा अक्षर मिलाएंगे कि हमारा ये इससे क्री हो जाएगा। तो इसमें हम क्या मिला देंगे, री, री से ऋषि, तो हमारा हो जाएगा क्री। अब ये आधी टा लिखी हुई है और ये ऊ है, तो बच्चे मिला के लिखेंगे, इससे क्या शब्द बनेगा, टू। फिर इधर थी लिखा हुआ है, यहाँ बड़ी की हमारी मात्रा लगी हुई है ये, तो इसमें बच्चे लिखेंगे अपने आप इसमें क्या शब्द मिलाना है, था, आधा था मिलाएंगे और ये हो जाएगा। फिर लिखा हुआ है ना आधा प्लस आ, तो इसका बच्चे अपने आप से अगर पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं तो लिखेंगे ना। फिर यहाँ लिखा हुआ है बड़ा की मात्रा लगी रू, यहाँ रा हमारा लिखा हुआ है, सॉरी आधा लिखा हुआ है ये, ये रा, तो इसमें बच्चे क्या कर देंगे, लगा देंगे बड़े की मात्रा, तो ये हो जाएगा रू। फिर एक चीज और ध्यान देने वाली है कि इसमें है कि संयुक्त व्यंजन लिखने पर व्यंजन वर्ण ऊपर तथा स्वर सहित वर्ण नीचे आता है। आप देखते होंगे कभी युद्ध लिखा होता है, योद्धा लिखा होता है, तो धाई नीचे क्यों लगती है, उसी लिए ये समझाने के लिए एक वेद बहुत विशेष चीज है कि इसको बच्चों को ध्यान से समझाना है। जैसे लिखा हुआ है विद्या, तो यहाँ दा स्वर रहित है, द्या दा शब्द, और नीचे क्या आ रहा है या, ऊपर लिखा गया तथा या आ रहा या के साथ हमारा बड़ा आप स्वर मिला हुआ है, स्वर सहित वर्ण नीचे लिखा गया है। जैसे क्या हमारा लिखा हुआ है ये बुद्धा, तो क्या ये इससे बनता है, दा और धा से मिलता है, लेकिन प्लस इसके साथ क्या आ रहा है, आहा आ रहा है, तो ये आ रहा है, जैसे इससे लिखते हैं समझ में आएगा, दा प्लस हमारा क्या आधा दा प्लस हमारा है धा प्लस है आहा, इसलिए ये बुद्धा, तो ये इसके साथ है, इसलिए दा ऊपर लिखा गया है और धा नीचे आ रहा है। ऐसे इस, इसमें है प्रथमा, तो लिए पा और रा, आधा ये है पा और रा मिलके जो है ये आधे अक्षर है, तो क्या शब्द आ रहा है हमारा, आगे बनेगा जाके ये पा आधा पा प्लस रा प्लस आ। आ। तो ये हमारा जो आ किसके साथ मिला हुआ है? रा के साथ तो इसलिए प्रा, इसलिए ये नीचे लिखा हुआ है और वो ऊपर लिखा गया है पा। स्वर वाला रा नीचे लिखा गया है तो ये पूरा हमारा, पूरा फिर इसमें मिला देंगे हम। था प्लस आ प्लस मा और <clears throat> प्लस आहा। अब अगला वाला अक्षर है दो तो इसमें है वा भी मिली हुई है और दा प्लस औ से बनता है वो से। तो इसमें हम क्या करेंगे? लिखेंगे दा प्लस वा प्लस इसमें लिख देंगे औ औ की मात्रा तो द्वौ। तो वा शब्द इसमें जो है, वा के साथ ही मात्रा इसकी स्वर आ रहा है, इसलिए इसको हम वो अक्षर नीचे लिखेंगे। अब आ रहा है अर्चना तो ये क्या रा और चा ये दो मिले हुए हैं, संयुक्त व्यंजन है तो इसमें अब हम पूरा इसको कैसे करेंगे, हमारा ये आया आ स्वर आया, फिर हमारा आया रा, फिर हमारा आया चा, आया आधा, फिर आया आ, फिर इसके बाद आया ना और प्लस आया आ तो ये क्या मिला के हो गया अर्चना। ऐसे ये राष्ट्र तो देखो रा शब्द नीचे आ रहा है बाद में, इसलिए ऊपर लिखा गया है रा, और ये तो इस, ये कैसे बनेगा हमारा? रा प्लस आ आ रहा है इसके साथ, बड़ा का आ रहा है, फिर हमारा क्या आ रहा है, आधा सा आ रहा है, प्लस हमारा आ रहा है आधा टा, प्लस आ रहा है रा, और प्लस आ रहा है आहा। तो ये हमारा इसके साथ, तो इसलिए ये ट्रा रा रा के साथ आ रहा है, इसलिए नीचे लिखा गया है राष्ट्र। तो ये बहुत बहुत ध्यान से बच्चों को कई बार इसकी प्रैक्टिस करवानी है कि हमारे ये नीचे वाला अक्षर, इसमें बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा ऊपर बुद्धा, कि हम धा लिखे पहले कि दा लिखें, तो समझ नहीं पाते। तो इन ऐसे अक्षरों की बच्चों को बहुत प्रैक्टिस करवानी है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है वगैरह लाइक करें, शेयर करें। Thank you.